हेलो दोस्तों, welcome back on ECO EDUCATION. मैं नदीम खान और आज हम देखेंगे भारत के प्रमुख दर्रों के बारे में समझने की कोशिश करेंगे। ये टॉपिक आपके सभी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, it means S S C हो, चाहे बैंकिंग हो, चाहे रेलवे हो, चाहे कोई भी आप सुपर टेट का एग्ज़ाम दे रहे हो या टेट दे रहे हो, कोई भी वनडे एग्ज़ाम के लिए ये टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। और एक नंबर तो इससे पक्का ही फंस जाता है, एक नंबर का क्वेश्चन जरूर इससे पूछ ही लिया जाता है। तो ये आपके competition exam point of view से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो इसलिए इस दर्रों को याद करने का बहुत ही शॉर्ट ट्रिक है, बहुत कई तरह की ट्रिक इस्तेमाल करते हैं, लेकिन बहुत ही इजी वे में हम आपको बता देंगे, जिससे आप बहुत ही इजी वे में सभी दर्रों को समझ सकते हैं। रटने की कोई ज़रूरत नहीं, बस आपको समझना है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं वीडियो को और आज समझने की कोशिश करते हैं भारत के प्रमुख दर्रों को। तो सबसे पहले अगर हम दर्रों की बात करें तो इसमें स्टेट वाइज देख लेते हैं, एक बार ओवरव्यू दे लेते हैं क्या किन किन स्टेट में प्रमुख दर्रे पाए जाते हैं जिनसे क्वेश्चन बनते हैं बोर्ड एग्जाम आपके कंपटीशन एग्जाम में। तो सबसे पहले तो ये जम्मू कश्मीर का क्षेत्र था जो अब लद्दाख और जम्मू कश्मीर हो गया है। तो इन क्षेत्रों में जम्मू कश्मीर के जो आपके दर्रे हैं वो, दूसरा हिमाचल प्रदेश से जो दर्रे आते हैं, तीन दर्रे यहाँ पे भी हैं प्रमुख रूप से जिनसे सवाल क्वेश्चन बनते हैं। और तीसरा आपका ये उत्तराखंड का क्षेत्र है जहाँ से जहाँ पे कुछ तीन दर्रे यहाँ पे भी बहुत इंपॉर्टेंट है जो आपसे आपके कंपटीशन एग्जाम में जिनसे क्वेश्चन बनते हैं। इसके अलावा यहाँ सिक्किम में देखेंगे तो दो दर्रे प्रमुख है, एक नाथुला और जलेपला दर्रा, इनसे भी क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है। फिर इसके बाद अरुणाचल प्रदेश से, फिर उसके बाद ये आपका मणि ये आपका मणिपुर का इलाका है, ठीक है, जहाँ से तुजू दर्रे के बारे में बहुत सारे सवाल पूछे गए हैं कभी। और ये देखेंगे फिर उसके बाद मुंबई में और ये केरला से दो दर्रे हैं। ये सारे इतने ही दर्रे हैं जिनसे आपके क्वेश्चन वनडे एग्जाम में पूछे जाते हैं या वनडे एग्जाम में दर्रों से जो क्वेश्चन बनते हैं। तो इसको एक एक करके हम बहुत इजी वे में समझने की कोशिश करते हैं जिससे आपको याद हो जाए। ये रटने की कोई ज़रूरत नहीं, सिर्फ समझना है आपको। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं जम्मू कश्मीर से। अगर हम तो सबसे पहले जम्मू कश्मीर में जो दर्रा पड़ता है, देखिए दर्रों में सिर्फ दो तरह के क्वेश्चन बनते हैं मेनली। पहले तो सिंपल आपको आ, स्टेट दे देंगे और दर्रे दे देंगे, तो आपको उसमें मैचिंग करना होता है, मतलब उसका कंबाइन दिखाना पड़ता है कि कौन सा दर्रा किस स्टेट में पाया जाता है। एक तो दर्रों का यही क्रॉस क्वेश्चन ही ज़्यादातर आता है, ठीक है। और अगर बहुत पूछना हुआ तो एक दो दर्रे, जैसे कि आपका नाथुला हो गया जिससे चाइना इंडिया से बहुत ज़्यादा ट्रेड होता है लगभग अस्सी परसेंट तक, तो इस तरह से एक दो विशेषताओं से जो प्रमुख दर्रे हैं उनकी कुछ जो विशेषताएं उनसे भी कभी कभी एक दो क्वेश्चन पूछ लेते हैं, लेकिन मेन रूप से जो क्वेश्चन बनते हैं वो तो कौन से दर्रे किस स्टेट में पाए जाते हैं, इससे ही सवाल बनते हैं। और बहुत पूछेगा तो ये कि ये दर्रा किन दो स्टेट, ये किससे किसको जोड़ता है, इससे सवाल बनते हैं। इससे ज़्यादा डिप में नहीं जाते किसी भी वनडे एग्जाम में। तो देख लेते हैं, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं काराकोरम दर्रा से हम, जो जम्मू कश्मीर में पाया जाता है। हम आपको यहाँ पे दर्रे अकॉर्डिंग टू the location के हिसाब से भी हम आपको बता रहे हैं। ये आपका कारो, काराकोरम दर्रा है जो जम्मू कश्मीर में पाया जाता है, और ये दर्रा सबसे भारत में सबसे ऊंचाई पे स्थित ये दर्रा है। पहली बात तो ये ये करीब पाँच हज़ार छह सौ चौवन मीटर की ऊंचाई पे स्थित है ये आपका काराकोरम दर्रा जो जम्मू कश्मीर में पाया जाता है आपका। ठीक है, काराकोरम पर्वत श्रेणी में इसको, ये जो दर्रा है काराकोरम दर्रा, ये काराकोरम पर्वत श्रेणी में पाया जाता है, जिसकी ऊंचाई पाँच हज़ार छह सौ चौवन किलोमीटर करीब है। और यही इसी दर्रे को भारत में सबसे ऊंचाई पे स्थित दर्रे की अगर क्वेश्चन आता है तो उसका सही ऑप्शन यही होगा काराकोरम दर्रा, क्योंकि इससे ज़्यादा ऊंचाई पे कोई भी दर्रे नहीं पाए जाते। ठीक है, दूसरा अगर हम जम्मू कश्मीर के दर्रे की बात करें तो ये दूसरे नंबर पे आता है बुर्जिला दर्रा, बहुत इंपॉर्टेंट ये भी, ये आपको श्रीनगर से गिलगिट को जोड़ने का काम करता है। आप जानते हैं श्रीनगर और गिलगिट बगल ही में इलाका है, तो श्रीनगर से गिलगिट अगर आपको जाना है तो इस बुर्जिला दर्रे से होकर ही आप गुजरेंगे। ठीक है, तो कभी कभी पूछ लेता है, इससे भी क्वेश्चन कई बार पूछे गए हैं कि श्रीनगर से गिलगिट को जोड़ने वाला कौन सा दर्रा है, तो वो है आपका बुर्जिला दर्रा। ठीक है, इसके बाद इसके बाद जो नेक्स्ट है पीर पंजाल दर्रा, ये आपका पीर पंजाल श्रेणी पर्वत श्रेणी है, उसमें ही पाया जाता है, पीर पंजाल दर्रे होते हैं, दर्रा पाया जाता है। सबसे पहले तो ये समझ लीजिए कि दर्रा क्या होता है। अगर आप कुछ डाउट है दर्रा क्या होता है, तो दर्रा सिंपल सा ये सेंस है कि दर्रा हम उसे कहते हैं जो बड़ी पहाड़ की चोटियों के बीच में जो समतल सपाट जो रास्ता होता है, दो पहाड़ियों के बीच में जो रास्ते बनते हैं उसे ही हम दर्रा कहते हैं। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। और इन दर्रों ने ही भारत को हमेशा से बाहरी अटैक से युक्त रखा है। मतलब जो भी भा, भारत में अटैक हुए हैं, चाहे वो एनिशियंट टाइम में हो चाहे मेडवल टाइम में, वो सब इन्हीं दर्रों के माध्यम से ही भारत में हमेशा अटैक हुए हैं। ठीक है, तो इसलिए ये दर्रे आने जाने के लिए, दूसरे देशों से संपर्क के लिए बहुत इंपॉर्टेंट थे। तो दर्रा का बस सेंस होता है दो पहाड़ियों के बीच में जो समतल सपाट रास्ते होते हैं उसे ही हम दर्रा कहते हैं। ठीक है, आगे देखते हैं इसमें नेक्स्ट है जो पीर पंजाल दर्रा, ये बहुत ही जम्मू कश्मीर में पाया जाने वाला पीर पंजाल दर्रा है, जो आपके पीर पंजाल पर्वत श्रेणी में ही पाया जाता है। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका लोकेशन यही होता है। और ये पुलगांव से कोठी को जोड़ता है। पुलगांव एक इलाका है जम्मू कश्मीर में, उससे कोठी को जोड़ने का काम करता है ये आपका पीर पंजाल दर्रा। अगर नेक्स्ट हम जम्मू कश्मीर के दर्रे की बात करें तो जो है जोजिला दर्रा, ये भी बहुत फेमस दर्रा है जो जास्कर पर्वत श्रेणी में पाया जाता है। अगर आपने पढ़ा है तो ट्रांस हिमालय में जो आ, तीन पर्वत श्रेणियाँ आती हैं, एक तो काराकोरम, फिर आता है जो आ, काराकोरम, पीर पंजाल, जास्कर, ये सब जो श्रेणियां हैं उसमें ये दर्रे पाए जा रहे हैं। तो ये जास्कर श्रेणी में आपका जोजिला दर्रा पाया जाता है जो कश्मीर घाटी को कश्मीर घाटी को लेह से जोड़ने का काम करता है। देखिए सिंपल है, ये आपका जोजिला दर्रा जो कश्मीर घाटी को लेह से जोड़ने का काम करता है वो है आपका जोजिला दर्रा। इसके बाद जम्मू कश्मीर में पाया जाने वाला आखिरी ये आपका बनिहाल दर्रा है जो पीर पंजाल पर्वत श्रेणी में पाया जाता है, जम्मू एवं श्रीनगर को जोड़ने का काम करता है। ठीक है, ये जम्मू एवं श्रीनगर को जोड़ने का काम करता है और इसी बनिहाल दर्रे में जवाहर सुरंग बनाई गई है और यहीं पे N H first A road भी है। मतलब इन्हीं जो जवाहर सुरंग बनाई गई है जो जम्मू से श्रीनगर को जोड़ने का काम करता है, उसे ही हम कहते हैं ये बनिहाल दर्रे से होकर गुजरता है। और ये एन एच फर्स्ट ए जो रोड है नेशनल हाईवे, वो बनिहाल दर्रे से ही गुजरता है। ठीक है, तो इसलिए बनिहाल दर्रे से कई बार क्वेश्चन बन जाते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है बनिहाल दर्रा, इसे याद रखेंगे। तो ये सारे जो दर्रे अभी हमने आपको बताया, काराकोरम, बुर्जिला, पीर पंजाल, जोजिला और बनिहाल, ये सब जम्मू कश्मीर में आते हैं। तो याद सिंपल याद रखिएगा, पहले तो ये कि जम्मू कश्मीर में कौन कौन से दर्रे आते हैं, तो काराकोरम है और आपका बुर्जिला है, काराकोरम है, बुर्जिला है, पीर पंजाल है और बनिहाल है और उसके ये जोजिला है और बनिहाल है। ये पांच दर्रे पाए जाते हैं मेन रूप से जम्मू कश्मीर में। उसके बाद हम आते हैं हिमाचल प्रदेश में दर्रों की बात करें तो मेन रूप से तीन दर्रे हिमाचल प्रदेश में पाए जाते हैं। पहला है बारालाचला दर्रा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट दर्रा है जो जास्कर पर्वत श्रेणी में पाया जाता है। ये बारालाचला जो दर्रा है ये मंडी से लेह को जोड़ता है। मंडी हिमाचल प्रदेश का एक जिला है, उस मंडी से लेह को जोड़ने का काम बारालाचला जो दर्रा है ये काम करता है और इसी दर्रे से मंडी से लेह जाया जाता है। ठीक है, तो कभी कभी क्वेश्चन बनता है कि मंडी से लेह को जोड़ने का काम कौन सा दर्रा करता है, तो बारालाचला दर्रा करता है। नेक्स्ट है, आप इसमें देखेंगे सिपी किला दर्रा, ये भी हिमाचल प्रदेश में पाया जाता है, जो है जास्कर श्रेणी एवं शिमला को तिब्बत से जोड़ती। ये भी सिपी किला दर्रा भी आपका जास्कर श्रेणी में पाया जाता है, बारालाचला दर्रा भी आपको जास्कर श्रेणी में पाया जाता है। ठीक है, लेकिन सिपी किला दर्रा जो है ये शिमला को, इस शिमला को यहाँ पे जो हिमाचल प्रदेश में शिमला, ये शिमला को तिब्बत से जोड़ना का जोड़ने का काम करती है। और इसका इंपॉर्टेंस ये भी है कि जो सतलज नदी है, जो आप देखेंगे आपका जो सतलज नदी हिमाचल प्रदेश से निकलती है, यहाँ पे आपको देखेंगे जो ग्लेशियर है, ठीक है, यहाँ पे मानसरोवर जो ग्लेशियर है, रो, रा, राकसताल, यहाँ पे जो मानसरोवर के नीचे राकसताल ग्लेशियर है, वहाँ से जो आपका सतलज नदी निकलती है वो हिमाचल प्रदेश से ही होकर इस सिपकला सिपिकला दर्रा से ही होकर इंटर करती है इंडिया में, ठीक है, और इस इधर करते हुए आपका सिंध नदी में मिल जाती है। तो इसलिए सिपिकला दर्रा बहुत ही इंपॉर्टेंट बन जाता है आपके लिए। तो ठीक है, सिपिकला दर्रा को बस हम याद रखेंगे इसलिए क्योंकि ये जास्कर श्रेणी में पाई जाती है और ये शिमला को तिब्बत से जोड़ती है। तीसरा इसमें क्वेश्चन बनता है किसी सिपकला दर्रा से सतलज नदी होकर गुजरती है, तो इसलिए तीन क्वेश्चन बन जाते हैं, तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट सिपिकला दर्रा से है। और बनिहाल दर्रे की अगर हम बात करें, सॉरी अगर हम रोहतांग दर्रे की बात करें तो रोहतांग दर्रा यह है पीर पंजाल श्रेणी में पाया जाता है। ये भी मनाली से लेह को जोड़ने का काम करता है। इसमें दो इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखेंगे, ये पीर पंजाल श्रेणी में पाया जाता है रोहतांग दर्रा, और मनाली से लेह को जोड़ने का काम करता है आपका रोहतांग दर्रा। तो हिमाचल प्रदेश में ये तीन प्रमुख दर्रे हैं जिनको आप याद रखना है। पहला क्या है? बारालाचला, सिपिकला और रोहतांग। बारालाचला, सिपिकिला और रोहतांग, ये तीन जो दर्रे हैं वो हिमाचल प्रदेश में पाए जाते हैं। इसके अलावा इनके तीनों फैक्ट आपको पता है। बारालाचला क्या करता है? जास्कर पर्वत श्रेणी में पाया जाता है। सिपिकिला भी जास्कर में पाया जाता है। बारालाचला मंडी से लेह को जोड़ने का काम करता है। सिपिकिला दर्रा जो है ये तिब्बत से, ये शिमला को तिब्बत से जोड़ता है और सिपिकला दर्रा से सतलज नदी निकलती है, मतलब सॉरी सिपिकला दर्रा से ही होकर गुजरती है आपकी सतलज नदी, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है। इसके बाद अगर हिमाचल प्रदेश में रोहतांग दर्रे की बात हम कर रहे हैं तो ये पीर पंजाल श्रेणी में पाया जाता है रोहतांग दर्रा, और मनाली से लेह को जोड़ने का काम करता है आपका ये रोहतांग दर्रा। तो ये हिमाचल प्रदेश के तीन बहुत ही इंपॉर्टेंट आपके दर्रे थे। और अगर हम दर्रे उत्तराखंड के दर्रे की बात करें तो उत्तराखंड में भी तीन दर्रे पाए जाते हैं, बहुत ईजी, मानाला, लिपिला, लिपुलेखला, बहुत इजी है। उत्तराखंड के दर्रे के नाम बहुत ही इजी है। अब मानाला दर्रे की बात करें तो ये उत्तराखंड के माना गांव को तिब्बत से जोड़ने का काम करता है। मतलब उत्तराखंड का ये एकदम लास्ट गांव, उत्तर के उत्तर में स्थित गांव है, ठीक है, उत्तराखंड के माना गांव, इसका नाम है माना, जो तिब्बत से जोड़ने, ये माना गांव उत्तराखंड को तिब्बत से जोड़ने का काम करता है, ये माना दर्रा। माना दर्रा वहां पे पाए जाने वाले माना गांव है, उसके नाम पे इसका नाम पड़ा है माना, ठीक है। तो मानाला इसको कहते हैं माना दर्रा। दूसरा है नीति दर्रा, ये महा हिमालय श्रेणी एवं उत्तराखंड को तिब्बत से जोड़ता है। ये महा हिमालय श्रेणी में पाया जाता है, ग्रेट हिमालय श्रेणी में पाया जाता है और उत्तराखंड को ये तिब्बत से जोड़ने का काम करता है, ठीक है। ये भी आपका नीतिला दर्रा।
तीसरा जो उत्तराखंड में दर्रा पाया जाता है लिपुलेख दर्रा, ये पिथौरागढ़ को तिब्बत के पिथौरागढ़ को तिब्बत के तकलाकोट से जोड़ने का काम करता है। मतलब उत्तराखंड के पिथौरागढ़ को तिब्बत के तकलाकोट से जोड़ने का काम करता है लिपुलेख दर्रा। और मेनली आप देखते हैं जहाँ पे लोग कैलाश मानसरोवर की यात्रा के लिए जब जाते हैं तो इसी दर्रे से होकर गुजरते हैं, लिपुलेख दर्रे से। ये भी याद रखते हैं, कभी कभी पूछ लेता है। अब हम बात करते हैं, ये तो हुए हमारे उत्तराखंड के तीन दर्रे, मानाला दर्रा, नीतीला दर्रा, लिपुलेख दर्रा। और इसके बाद अगर हम बात करें सिक्किम के दो बहुत ही इंपॉर्टेंट दर्रे हैं, जैसे कि पहला दर्रा है इसमें सिक्किम में नाथुला दर्रा। अब ये सिक्किम में दो ही दर्रे हैं, सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो आपका नाथुला दर्रा है। नाथुला दर्रा जो है ये सिक्किम को चुंबी घाटी से जोड़ता है। सिक्किम को किससे जोड़ता है? चुंबी घाटी से जोड़ता है। और अगर आप देखेंगे तो उन्नीस सौ बासठ के भारत चीन युद्ध के बाद से ये बंद कर दिया गया था, लेकिन दो हज़ार छह में व्यापार के लिए पुनः खोल दिया गया। ठीक है, उन्नीस सौ बासठ में जब भारत चीन का युद्ध हुआ था उस समय इस नाथुला दर्रे को बंद कर दिया गया था, लेकिन दो हज़ार छह में इसको व्यापार के लिए वापस खोल दिया गया। और आज के डेट में इसी नाथुला दर्रे से कम से कम अस्सी परसेंट का चाइना से व्यापार होता है भारत का। ठीक है, तो ये इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि व्यापार के लिए सबसे इंपॉर्टेंट ये दर्रा है, नाथुला दर्रा। इसके बाद जो सिक्किम में दूसरा दर्रा पाया जाता है वो जेलेपला है। ठीक है, ये सिक्किम एवं भूटान को जोड़ने का काम करता है। सिक्किम को भूटान से, ये देख रहे हैं भूटान के करीब पाया जाता है, यहाँ पे भूटान है, ये नेपाल का क्षेत्र है, ऊपर चाइना है और ये भूटान का क्षेत्र है। तो इस भूटान को, ये सिक्किम को भूटान से जोड़ने का काम करता है। और यहीं से जेलेपला दर्रा से ही तीस्ता नदी निकलती है, तीस्ता नदी का निर्माण होता है यहीं से, जो जाकर वापस आपको पता है किसमें मिल जाती है तीस्ता नदी। तीस्ता नदी सहायक नदी है ब्रह्मपुत्रा की, जो ब्रह्मपुत्रा में वापस जाकर मिल जाती है। तो ये जेलेपला दर्रा और नाथुला दर्रा सिक्किम के दो प्रमुख दर्रे हैं। इसके बाद अगर हम बात करें अरुणाचल प्रदेश में पाए जाने वाले दर्रे, तो यहाँ पे तीन प्रमुख दर्रे हैं। पहला तो है बोमडिला दर्रा, जो तवांग को तिब्बत से जोड़ने का काम करता है। यह क्षेत्र पाया जाता है तवांग, उसको तिब्बत से जोड़ने का काम करता है बोमडिला दर्रा। दूसरा पाया जाता है यंगयाप दर्रा, ये ब्रह्मपुत्रा नदी का प्रवेश द्वार, मतलब इसी से, यहीं से होकर, यंगयाप दर्रे से ही होकर ब्रह्मपुत्रा नदी। एक्चुअली क्या है, यहाँ अरुणा पर, अरुणाचल प्रदेश में ब्रह्मपुत्रा नदी का नाम ब्रह्मपुत्रा नहीं होता है, यहाँ पे दिहांग होता है। तो वो नदी जो ब्रह्मपुत्रा है, जिसका आसाम में एक छोटा सा बस नाम होता है ब्रह्मपुत्रा, बट जब यहाँ पे ये इंटर करती है अरुणाचल प्रदेश में, भारत में इंटर करती है, तो यहाँ पे तो इसका नाम दिहांग होता है। तो ये नदी जो है यहीं से, इसी दर्रे से, यंगयाप दर्रे से होकर गुजरती है। तीसरा है इसमें अरुणाचल प्रदेश में पाए जाने वाले जो दर्रे हैं वो दीफू दर्रा है। दीफू दर्रा अरुणाचल एवं म्यांमार का बॉर्डर है।
ये अरुणाचल को म्यांमार से जोड़ने का काम करती है दिफू दर्रा। अब जो नेक्स्ट है तुजू दर्रा, ये मणिपुर के राजधानी इम्फाल को म्यांमार से जोड़ने का काम करती है। ठीक है, ये मणिपुर में पाया जाता है तुजू दर्रा, बहुत इंपॉर्टेंट है ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तुजू दर्रा मणिपुर को इम्फाल से जो सॉरी इम्फाल को म्यांमार से जोड़ने का काम करती है। इसके बाद ये सारे हो गए, ये सारे इंपॉर्टेंट है, इतने में से ही आपका आ जाता है जनरली, लेकिन फिर भी अगर दो चार और मिलनी है, यहाँ आपका देखेंगे मुंबई में दो दो दर्रे हैं और केरला में दो दर्रे हैं जो प्रमुख रूप से वनडे एग्जाम में आते हैं। पहला देखते हैं मुंबई में दो जो दो दर्रे हैं, पहला है थालघाट दर्रा। जो थालघाट दर्रा है वो मुंबई एवं नासिक को जोड़ने का काम करता है। यहाँ पे पाया जाने वाला जो थालघाट दर्रा है ये मुंबई एवं नासिक को जोड़ने का काम करता है। इसके बाद यहाँ पे पाया जाने वाला जो भोरघाट दर्रा है ये मुंबई को पुणे तथा चेन्नई से जोड़ने का काम करता है। ठीक है, इसे याद रखेंगे। कभी क्वेश्चन आ गया कि मुंबई में पाए जाने वाले दो दर्रे प्रमुख दर्रे कौन से हैं, तो कहेंगे थालघाट दर्रा और भोरघाट दर्रा, ये दो प्रमुख दर्रे पाए जाते हैं मुंबई में। ठीक है, केरला में पाए जाने वाले दो प्रमुख दर्रे हैं पालघाट दर्रा, देखेंगे यहाँ पे थालघाट है और यहाँ पे पालघाट है, इन दोनों में बड़ा कंफ्यूजन होता है स्टूडेंट को समझने में। तो थालघाट तो मुंबई में पाया जाता है, पालघाट केरला में पाया जाता है, पालघाट दर्रा। अब देखेंगे ये पालघाट जो दर्रा है ये अन्नामलाई व नीलगिरी की पहाड़ियों के बीच स्थित है। ठीक है, अन्नामलाई और नीलगिरी पहाड़ियों के बीच ये पाया जाता है थालघाट पाल सॉरी पालघाट दर्रा, और ये केरल से तमिलनाडु के बीच में, केरल और तमिलनाडु के जोड़ने का काम करता है। ठीक है, दूसरा है सेनकोट्टा दर्रा। सेनकोट्टा दर्रा ये इलायची पहाड़ियों मतलब कार्डेमम हिल पे पाया जाता है, कार्डेमम हिल के बीच में पाया जाता है ये। ठीक है, आ, ये सेनकोट्टा दर्रा जो कार्डेमम हिल के बीच में पाया जाता है। तो इस तरह हमने भारत में पाए जाने वाले सभी प्रमुख दर्रों के बारे में डिस्कशन किया है। बहुत सिंपल है आपको याद करना। सबसे पहले तो आप एक आ, ऐसे ही अपने पास ग्राफ बनाइए, उसमें अपने से एक बार पढ़ने के बाद इसको खुद लिख कर देखिए कि कौन किस स्टेट में कौन कौन से दर्रे आते हैं, तो आपको समझ में आ जाएगा कि हाँ कौन से दर्रे मुझे कितना याद है। एक दो बार प्रैक्टिस करेंगे आपको बहुत ही ईजिली समझ में आ जाएगा। अगर नहीं समझ में आता है एक बार फिर से इस वीडियो को देखें, फिर आपको समझ में आ जाएगा। एक बार फिर से हम इसका रिविजन कर लेते हैं। जम्मू कश्मीर में पाए जाने वाले प्रमुख दर्रे कौन कौन से हैं? काराकोरम है, बुर्जिला है, पीर पंजाल है, जोजिला है, बनिहाल है। ये प्रमुख दर्रे जम्मू कश्मीर में पाए जाते हैं। हिमाचल प्रदेश में पाए जाने वाले प्रमुख दर्रे हैं बारालाचला है, सिपिकला दर्रा है, रोहतांग दर्रा है। उत्तराखंड में पाए जाने वाले प्रमुख दर्रे हैं आपका मानाला दर्रा, नीतिला दर्रा, लिपुलेख दर्रा। इसके अलावा सिक्किम में पाए जाने वाले प्रमुख दर्रे हैं आपका नाथुला दर्रा, जेलेपला। और इसके बाद अरुणाचल प्रदेश में पाए जाने वाले प्रमुख दर्रे हैं बोमडिला, यांगयाप दर्रा, दिफू दर्रा। मणिपुर में पाया जाने वाला है तुजू दर्रा। इसके अलावा आपका पाया जाने वाला है मुंबई में पाया जाने वाला जो प्रमुख दर्रा है वो थालघाट दर्रा, भोरघाट दर्रा। इसके अलावा केरला में जो पाया जाता है पालघाट दर्रा और सेनकोट्टा दर्रा। तो इस तरह से पूरे भारत के जो प्रमुख पाए जाते हैं, जो दर्रे जिस स्टेट में प्रमुख रूप से पाए जाते हैं और जिनसे सवाल बनते हैं आपके वनडे एग्जाम में, वो सभी मैंने दर्रों को शामिल किया और बहुत ईजी वे में आपको समझाने की कोशिश भी की है। तो ठीक है, आप ज़रूर इसका एक दो बार खुद से प्रैक्टिस करें और देखिए, अगर नहीं समझ में आता है एक बार फिर से रिवाइज करके वीडियो को देखें, आपको ज़रूर समझ में आ जाएगा। अगर कोई डाउट हो तो आप मुझसे कमेंट में ज़रूर पूछ लीजिएगा। फिर हम आपसे मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। बस एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें और अपने ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड तक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। हम आपसे मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।